प्रिये बेहनों और भायों, बेटे और बेटियों, हमारे देश के कई राज्यों में, कोरोना फिर से तेजी से फ्याल रहा है, अपने प्रदेश के कुछ जिलों में, इस सब्ताहत तेजी से पोजिटिट केसे की संख्या बढ़ी है, याद रखिए अभी तुरंट साथान ना होए, तो कोरोना हम सब को संकत में डाल लेगा, और इसलिए मेरी आपसे अपील है, प्रार्थना आए, कोरोना से बचने के लिए, मोबट फेस मास्क लगाए, सुरक्ष दूरी बढ़ा के रखे, बाजार में भीड़ना होने दें, दुकान दार भी इसका धान रखे, बार बार साबुन से हाथ धोते रहे, साब्धानी में ही सुरक्षा है, प्रदेश के पांच जिलोमें पिछले सब्काश है, तेजी से पोजेटिब केस्ट बढ़े हैं, भोपाल, इंदोर, ग्वालिया, रतलाम, विदिसाथ, यहां कोरोना तेजी से बढ़ा है, इसके फैसला किया है, कि 21 नमबर की, रात दस बजे से, सबेरे छे बजे तक, रात प्री कालीन कर्फ्यू, इन सहरों में लगाया जाएगा, रात के दस बजे से लेकर प्रात अच्छे बजे तक, जब तक कोरोना के केसिस कमनी होती है, कर्फ्यू जारी रहेगा, इस कर्फ्यू के दौरान माल वहाग ट्रक की आवाजाही जारी रहेगी, सेक्र्टीज में काम करने वाले वर्कर्स सेक्र्टियों में जा सकेंगे, हम नहीं यह भी तैखिया है, कच्छा एक से लेकर आठ तक के, इस्कूल बंद रहेंगे, नौ से लेकर बार्वी तक के विद्धार थी, विभाग के निर्देशों के अंसार केवल, गाइडेंस के लिए स्कूल में जा सकेंगे, कालेज भी बंद रहेंगे, केवल बार्कर्संकली छात्रवाद जाप आईए, हम ने, प्रदेश के सभी ये लोग है, 21 नमंबर को, क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप की बैठक, आईजित करने का फैसला किया है, जिले के कलेक्टर इन बैठकों को आईजित करेंगे, और क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप, आने वाले समय में बिवाह में या अन्य सामाजिक भार में कारिकमों में कितनी संख्या सहर में रहेगी, कोरोना के संक्रमन की स्थिति को देखते हुए फैसला करेंगे, हम ये भी फैसला क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप पे छोड़ रहे हैं, कि यदि कहीं किसी मोहल्य या कालोनी में केजी से कोरोना का संक्रमन फैलता है, तो वो मोहल्य या कालोनी कंटेंडमेंट जॉन डिक्लियर किया जा सकेगा, और वहां से फिर आना जाना मही हो सकेगा, सरकार अपने तरफ से हर संभव प्रयाश करेगी, मैं अपने प्रिय बेहनों और भाईयों से, बेटे बेटियों से, ये अपील करता हूं, प्रार्जना करता हूं, अपने लिए अपने प्रदेश के लिए, अपनों के लिए, अपने देश के लिए, कोरोना की हर गाईटाइन अपालन करे साबधान रहे, सुरक्षित रहे बहुत बहुत धन्यवाद